वाइस अप गाइज, I hope you are doing well, I am वीर, welcome to श्रलावर फैमिली तो कैसे हो मेरे दोस्तों मैं आसा करता हूँ, श्यांदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंज्योई कर रहे हो अपनी सेहत, फैमिली और पाइगे धान का अफेट से से रख रहे हो आप लोगों ने कई सारे ऐसे इंसानों का नाम सुनाओगा, जिनकी हार के बाद भी हम लोग उनको सिलाम करते हैं यानिके ये बोलते हैं कि या ये इंसान हारा, पर लेकिन क्या स्यांदार खेला इसी तरीके से आप लोगों से बात करूँ में महाभारत के बारे में तो महा भरत में अभिमन्यू का नाम जब भी आता है तो हमेशा एक महान योद्धा के बीच में उनका नाम ले जाता है एक सूरवीर इंसान के साथ में उनका नाम ले जाता है कि हाँ ये इंसान अपनी जो रेस थी उसमें ऐसा दोड़ा कि हार गया पर लेकिन हार के बाद भी सेल्यूट है उसको तो जिंदगी सी तरीके से जीनी है यार अगर उठो तो ऐसे उठो की फकर करे बुलंदी भी और जुको तो ऐसे जुके के बंदगी भी नाच करे यानकि हारने के बाद भी आप लोग को इस तरीके से देखा जाए कि हाँ ये इंसान ने किसको फोलो किया जा सकता है ये इंसान अपने आखरी दम तक टिका रहा जीत नहीं मिली तो कोई बाद नहीं पर हाँ इस इंसान की तरीके से खेलना चाहिए इसका मतलब ये हो गया कि जो प्रोसेजर आप लोग फोलो करते हो ना उस प्रोसेजर को आप लोग इंजोय कर रहे हो विजल्ट पर आप लोग का फोकस ही नहीं है और एक बार आप लोग ने रास्ता इंजोय करने स्टार्ट कर दिया तो यार मंजिल तो आप लोग की होगी चाहे कुछ भी क्यों न हो जाए तो काफी प्यारा काफी शांदार ये डिसकसर नहने वाला है टक टक ही लगा कर देखेगा बिल्कुल वीडियो को एंड था काफी कुछ आप लोग को जानने को मिलेगा सबसे पहले ओवर्यवी लेंगे क्या आज की इस डिसकसर में हम लोग डिसकस करने वाले हैं कोशन की फोर्म में इसके बाद में फिर लेक्चर बढ़ेगा आप लोग को आगे एके करकर पॉइंट जाने के सारी चीज़े डिटेल में बैक्राउंड इंफोर्मिशन के साथ में ये लेक्चर आप लोग का स्टेटिक और प्लस करेंट दोनों कवर करता है इसलिए हर एक एक्जाम में आप लोगो फायदा पहुचाता है पेपर देखे आते हो ना फिर आप लोग मेल करते होगी सर कि हाँ ये कोशन आगे वो कोशन आगे तो वो करेंट के नहीं होता है बहुत सारे इस्टेटिक के भी होता है पैक्राउंड इन्फोर्मेशन के साथ में आप लोगो सारी चीजे प्रोवाइड कराई जाती है तो वीडियो को एंट तक देखागरो अच्छे से तभी आप लोग लाइफ को एंजोई कर पाओगे अच्छे तरीगे से तो जान लेते हैं क्या क्या बात करेंगे आखिर ये 1971 से लेगे अगर आज की बात करें हम 2021 में तो 2021 स्पेशल क्यों है वो भी हम लोग जानेगे आखिर क्या होता बहुत सारी चीज़े आप लोग को जानने को मिलेगी तो डिटेल में जानेगे काफी कुछ चीज़े तो हम लोग समझेंगे इसको सैकिंड जो न्यूस रहेगी वो बी सी से लेटर है आपा कि एक तरीके से बात करेंगे जार 21 को में लोग कैसे सैलिवेट कर रहे हैं क्योंकि आप लोग को पता है कि बंगला देश की जो और थी 50 साल उसको कम्प्लेट हो रहे हैं अभी हम पर यहां से हट गया है और एक अलग न्यू रिपब्लिक बन गया है तो लगबख 400 साल तक अंग्रियजरों ने रूल किया हमारे उपर कितने तक किया है लगबख 200 साल तक यह उनके ओपर 400 साल तक रूल किया Cheese कि हमसे पहले और हमसे बाग में भी रूल करते रहें तो इसका नाम आप लोग को बताना है एक island है समझेंगे map जानेंगे क्या क्या है और इंडिया का क्या relation है इस island के साथ में वो भी हम लोग देखने वाले हैं आगे बात करते हैं यहां पर बात की जारे किसके बारे में आज की data में अगर आप लोग देखो कई सारी चीज़ा आप लोग यहां पर जानने को मिलेगी खासकर अगर demand और supply के बारे में आप लोग बात करते हैं तो हम लोग बात करेंगे एक particular product के बारे में जिसका नाम है lithium तो lithium के बारे में जब हम लोग समझेंगे तो यहाँ पर lithium triangle के है उसके बारे में भी जानेंगे तो बहुत सारे point आप लोगों जानने को मिलने वाले है और lithium क्यों यतना news में रहता है हमारे देश में भी lithium कहीं पर पाए गया है तो इसके चलते lithium का deposit जो साइट पाईए उसके बारे में भी हम लोग जानेंगे और बहुत important हो गया है lithium जब से हम लोग electric गाड़ी यानिके electric विकल के बारे में बात कर रहे है तो lithium के बारे में सबसे पहले बात की जाती है तो इसलिए इसके बारे में भी समझेंगे क्या क्या चीज़े हैं कौन सी country टोपर है कौन सी country नीचे है हमारी देश में क्या condition चल रही है तो तमाम दुनिया भर के मुद्धे आप लोग को जानने को मिलने वाले है नेक्स्ट बात की जार ये deep ocean जो mission है उसके बारे में बात करें तो ये कौन सी ministry के अंडर में आते है ये अकेला ऐसा question भी आप लोगों से direct exam में पूछा गिया है तो ऐसे ऐसी चीज़े भी आप लोगों से direct पूछी आती है उसके बारे में समझेंगे अगर बात करें तो किस ministry के अंडर में आती है ये आप लोगों को बताना है समझेंगे detail में इसके बारे में appointment committee जो होती है CBI की उसके अंदर प्राइमिस्टर रहते हैं इसी के साथ में chairman जो यहाँ पर रहते हैं वीडियो के end में last day का quiz करेंगे तो वीडियो को अंध तक देखेगा अच्छे से ताकि सारी चीज़ा आप लोग अच्छे से understand कर पाऊ तो ये कुछ बात है थी I hope कि आप लोग समझ रहे होंगे अब हम लोग चीज़ा आगे देखेंगे आगे बढ़ने से पहले एक छोड़ी सी information है आप लोगे लिए जो की काफी important है आप आप मैंने कुछ दिनों पहले लगबग तीन सब्ता पहले आप लोगों से एक poll कराया था है आप जो community section में उस poll में मैंने ये पूछा था कि आप लोग किस time उठते हैं तो आप लोग यहाँ पर इसको देख पाओगे total कितना होगे यहाँ पर इनका एड़ करोगे तो सीधा सीधा 30% तो आप लोग के यही देखने को मिल जाएगा ठीक है और 30% अलगभग यह हो गया यानि कि total मिला दे अगर तो आप लोग का कितना हो गया तो मैं उसको साड़े 6 से 7 के बीच में अपलोड कर रहा हूँ तो साड़े 6 से 7 के बीच में यहाँ पर 30% कि यहाँ पर आप लोग 50% भी लोग इसको नहीं देख पा रहे हैं उटके मतलब इसका reason किया है मुझे बता दो आप लोगों ने बोला मैं पहले इसको लगबग 8 बजे करीब लेकर आ रहा था ठीक है तो आप लोगों ने बोला सर 7 बजे से पहले लेकर हो मैंने बोला 7 बजे से पहले निचलो 6 बजे लेकर आते हैं ठीक है तो फिर वो इसलिए डालना पड़ रहा है, क्योंकि कई सारे लोग उन्होंने बोला, कि सर इसको morning में लाने से बहुत ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं, जो कि यहाँ पर होता क्या है, basically सही टाइम पर आने से, अपने काम पर निकलते हैं, जो जिसको दुनिया भर के काम करने होते हैं, मतलब सब जो अपना काम कर रहे हैं, तो वो चीज़े रहती हैं, तो मुझे लगा कि है, और सही है, चलो ट्राइ करते हैं, सर्दी हो रही है, वैसे तो पर लेकिन फिर भी कोसिस करेंगे, पर लेकिन आप लोगों ने बोला जल्दी लाने के लिए फिर भी इसको उतने लोग नहीं देख रहे हैं मैं सोच रहा था कि 6 से लेके, मतलब 6 से लेके 7, 8 बजे तक आप लोग काम निपट जाए जो कि पहले 8 बजे आ रही थी तो लगभग मेरे इसाब से 1.5 घंटा और मैंने आप लोगी पहले ये वीडियो कर दिये तो आप लोग इसको मोर्निंग में उठके क्यों नहीं देख रहो ये तो देखो ना जब तक लोग उठेंगे सोचो कर जो 7, 8 बजे उठते हैं तक आप लोग अपना आधा काम निपटा चुके होंगी अपने दिन को ऐसे स्टार्ट करो ना है कि दुनिया से पहले आप लोग अपने दिन को इस्टार्ट कर रहो तो उस तरीक से देख के चलो ना तो आप लोग अच्छे से अपने लाइफ को enjoy करोगे तो morning में उटके 6 बजे वीडियो देखो ये अपना और शाम वाली वीडियो आप लोग जो यह आती है न शाम को इसका मैंने time आप लोगा 8 बजे कर दिया है इसको आप लोग शाम को ही निप्टा कर सो क्योंकि जब सुभह आप लोग उटकर देखोगे एक तो ये वीडियो रहेगी ठीक है फिर दूसरी वह वाली वीडियो रहेगी तो आप लोग को ये लगने लगता है काफी ज़्यदा बढ़न हो गया तो ये तो शाम को इसको निप्टा लो या फिर हिंदू की वीडियो आने से पहले पहले आप लोग इसको खतम कर लो क्योंकि जैसी हिंदू की वीडियो आगी फिर ये लगने लगता है और बढ़न बन गया है तो उसको burden की तरीके से नहीं लेना है अपनी चीजों की पढ़ाई हैं उसके चीजों को सीखो की कैसे क्या क्या जादे सीखने है तो ये वीडियो morning में आ रही है और ये evening में आ रही है इसलिए लाया था दुनों में gap अपनी जिंदगी का जो दिन होता है उसको अच्छे से स्टार्ट करो अपना काम अच्छे से निप्टालो अगर आप लोग माल ये 6 बज़े उठ जाते है तो 6 बज़े से उठने के बाद में आप लोगे पास में टाइम होता है आदा गंटा फ्रेस ब्रेस होके 6 बज़े एक जाक्ट आप लोग बैठ सकते हो कोपी पैन लेके पूरा निउस्पेबर खतम हो जाएगा तब तक तो फिजिकल फोम में जो निउस्पेबर आता न वो जो आप लोगे घर पे निउस्पेबर डाल के जाता है वो भी नहीं आता होगा उतनी जल्दी आप लोगे पास में हाँ पर ये वीडियो पहुँचेगी तो आप लोग इसको ढंक से उडिलाइज करो और जो भी 6,5-6 से लेके 6,5 यानि के एक घंटे की वीडियो रहेगी लगबा उसके सबसे पहले जो question के answer देगा उसी का नाम जो है मैं वीडियो के अंदर include करूँगा एक तो ये important बात है दूसरी एक और छोड़ी सी बात है अभी भी बहुत सारे बच्चे जो है वो regular वीडियो send कर रहे हैं बना बना कर के SLV के साथ में उनका experience कैसा है तो उसके बारे में मैं आप लोगो ये बोलना चाहूँगा कि आप लोग जो है वो वीडियो continuously send करते रही है मैं सोच रहा था कि उन में से जो वीडियो है ना जो मुझे experience लागेगा बहुत अच्छे से आप लोगो नहीं share किया है और आप लोगो लगेगा कि हाँ ये वीडियो जो है share करने लाइक है तो मैं उसको उस वीडियो को मोररी में जो हिंदू की वीडियो वाकर की उसके end में सोच रहा हूँ कि एक एक दो दो दिन के gap पे daily कुछ नो कुछ वीडियो जो हाँ पे डालो कि सर इस से हम लोगी motivate होंगे अपने काम को और अच्छे से करेंगे और मैं सोच रहा था उन बच्चों की ज़्यादे तर लगाए जाए जो answer अच्छा दे रहे हैं और daily practice अच्छे कर रहे है answer writing की जो पढ़ने वाले बच्चे है तो उन से ज़्यादे experience पूचा जाए तो इसमें आप लोगी क्या रहा है आप लोग बताएगा तो ये कुछ मेरे माइंड में कुछ चीजा है जो आप लोगे साथ में share करनी थी तो कोसिस करो 16 बजे उटकर अपनी वीडियो को देखो 16-17 बजे के बीच में आप लोग काफी कुछ चीजा अपनी निप्टा पाऊगे और फिर अपने दिन को अच्छे से start कर पाऊगे तो आईए इसी जोस के साथ में start करते हैं अब यहाँ पर आज का अपना Navy Day इसको बलते हैं Indian Navy Day तो भारतिय सेना को सलाम चाहे वो Navy हो, Air Force हो, चाहे आर्मी हो तो 4 December को यह Day Salubate जो किया जाता है इसका basic purpose क्या रहता है इसका मुद्दा रहता है कि हम लोग अपनी सेनाओं के बारे में जाने आखिर उनके नाम पर हम लोग यह Day Salubate क्यों करते हैं उसका हम लोग समझें, और जब हम लोग उसको समझेंगे जानेगे तभी तो हमारे अंदर उसके लिए और ज़्यादर respect दलेगी तभी तो हम लोग उसके बारे में और ज़्यादर समझ पाएंगे तो यही इसका purpose आप लोग को देखने को मिलता है तो बोला यह गया कि theme क्या है आपर theme यह है कि हाँ पहले तो बोले कि role क्या रहे achievement क्या रहे, difficulties क्या रही अगर जिंदगी में आप लोग कुछ achieve करना है न life में difficulty जरूर आएगी तो उनको follow करकर आप लोग कितना आगे बढ़पाते हो तो वो आप लोग को आगे चीए देखने को मिलेगी तो उसी के चलते बात की जारी है बात क्या कि कि इंडियन नेवी, combat ready credible, इसी के साथ में हाँ पर cohesive यानिके बात ये की जारी हाँ पर एक तरीक से कि युद के लिए तयार और विस्वसनी है और इसी के साथ में एक जुट तो ये है theme यहाँ पर हमारी इंडियन नेवी की यानिके हमेशा तर्ट रक्सक एक तरीके से हमारी तर्ट को रक्सा करने के लिए तयार रहती है हालकि हाँ पर तर्ट रक्सा पर को रहते हैं प्राइड इन ओवर हाँ पर चहिंए वह बी उसको याद करें तो इस तरीके से आप लोगो सेलिवी ईए पर अपनी नेवी इतने को सब्सोना हुआ ना आप लोग नेगी salute from the core of my heart तो एक तरी से अपनी आत्मा से आप लोग बोल सकते हैं हाँ पर चीज़ें निकल कराने चाहिए अभी हाँ पर कई सारी बाते में आप लोग को बताने वालो हूँ जो नेवी है उसके बारे में अगर बात करें तो यहाँ पर अभी स्वार्णिम विजय वर्स सेलिबेट किया रहे है क्यों सेलिबेट किया रहे है क्योंकि 1971 की जो वार हुई थी उसके चलते अगर आप लोग बात करें 50 साल पुरे हो गए हैं तो स्वार्णिम जो यहाँ पर दिवस के रूप में इसको सेलिबेट किया रहे हैं तो 50th anniversary आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगी क्योंकि इंडो पाकिस्तान जो वार थी उसी से बंगलादेश पैदा हुआ था तो उससे हाँ पर यह चीज़े काफी important हो गए थी खासकर जब एक प्रोसी देश नया बना तो 1971 में बंगलादेश पैदा हुआ था इंडियन जो नेवी है वो इस्टेबलिस की गई यहाँ पर East India Company के दोरा यह 1612 में ठीक है जो इंडियन नेवी जो है इस्टेबलिस की गई थी इस्ट इंडिया कमपनी के दोरा ठीक है तो अब आगे चल कर क्या होए यहाँ पर आप लोग को देखने को मिला है यहाँ पर रोयल इंडियन जो नेवी थी उसको पोस्ट इंडिपेंडेट के बाद में आप लोग ने क्या कर दिया उसको इंडियन नेवी का नाम दे दिया तो इसके बारे में हलका सा आइडिया रखेगा ऐसाने कि इन्होंने आगे सारी चीजे लाए वरना पहले भी हमारे देश में जो हमारे राजा रजवाड़े वहा करते थे जैसे कि अगबर हो गए ठीक है इसी के साथ में जो हमारे पुराने राजा थे इसके चार लगबग यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यह काम हमारी नेवी का देखने को मिला तो इसी के चलते हैं यहाँ पर यह 4 दिसंबर को हम लोग इसको सैलिबेट करते हैं तो पूरे 50 साल भी यहाँ पर आप लोग को देखने को मिलेगा इसके complete यहाँ पर हो गया है जो particular यहाँ पर यह जो day था तो इसलिए भी हाँ पर यह सुवर्णिम वीजय वर्सबीस को बोला जा रहा है तो इसलिए बोला गया है कि question बन सकता है जैसे आप लोग को याद होगा मैंने हिंदू के lecture में आप लोग को बढ़ाया था कि वर्गिस कोरियन जो है उनको पूरे अभी 100 साल पूरे होगे उनके जनम को यानि कि 26 सनवंबर को उनको 100 साल पूरे होगे उनका जो जनम होता तब से लेके अब तक ठीक है तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं 1921 में वो पैदा हुए थे ठीक है ऐसे आप लोग समझ सकते हैं और 2021 में अगर आप लोग बात करें हाँ पर ठीक है तो पूरे 100 साल उनके जो जनम को होगे तो इससे आप लोग अंदाजा लगा सकते है कि एक तरीके से जो भी personality इस तरीके से उसके बारे में question बन सकता है आप लोगों से exam में चलिए उनके द्वारे लिखीगे ये किताब का नाम आप लोग को बताना है देखता हूँ उनके द्वारे लिखीगे किताब का नाम आप लोग बताते हैं नहीं ठीक है तो इसके बारे में बात करेंगे अभी हाँ पर CBI के बारे में जानेंगे हाँ पर basically आप लोगों से question पूछा जा सकता है कि objective क्या है function क्या है और जो various security force या agencies है उसके बारे में question बन सकता है तो इहाँ पर यह आप लोग के GS mains के point और prelims के point से question बन जाएगा तो इहाँ पर GS दोन आ जाएगे prelims बिठीक है तो क्या हो गए हाँ पर तो यह आप लोग से question मन जाएगा जो various security force है उसके बारे में अभी समझ लेता है यह news में कुसलिए है News में इसलिए है अभी recently अगर बात करें तो CBI जो है उसको entry करने से मना कर देता है कई सारे राज्य है और बोलता है कि आप लोग के हाँ पर journal consent लेना पड़ेगा अगर journal consent किसी ने withdraw कर लिया तो फिर CBI जो है उस state के अंदर entry नहीं कर पाएगी तो recently Supreme Court की जो bench ने यहाँ पर refer किया है जो भी case था है यहाँ पर CBI से related कि एक जो एक तरीके से ने आकि withdraw किया गया है जो भी हाँ पर journal consent कि CBI हमाँ पर entry नहीं कर पड़ेगी तो ऐसे कई सारे राज्यों के दौरे हाँ यह design लियेगी तो यह case पहुचा है अभी Supreme Court के अंदर में पहले तो यहाँ पर आप लोग इस समयझे जर्नल consent क्या होता है इसके बारे में हम लोग बात करते हैं और यहाँ पर यह अकेला जर्नल consent नहीं है एक और आप लोग को देखने को मिलेगा basically दो तरीके के consent होते हैं जो CBI के द्वारे हाँ पर प्रोब की जाती है एक तो यह रहता है किसी ने अगर राज्ये ने जिसे हमारी country मालचकर में 28 राज्ये हैं अगर 28 के 28 राज्ये हाँ पर general consent दे देते हैं CBI को यह तरीक से accept कर लेते हैं कि हाँ CBI जो है वो राज्ये के अंडर एंट्री कर सकती है तो फिर CBI क्या रहेगी एक evergreen body बन जाएगी यानि कि हो नहीं कि जिसे यार दोस्त रहते हैं किसी के घर में जब चाओ मन घूमाओ कि अपने दोस्त का गर है ठीक है तो वो वाला condition आप लोगो देखने को मिलेगी तो यहाँ पर क्या होगा यहाँ पर यह होगा कि general consent आप लोगो मिल गया है तो agency को permission लेने की requirement नहीं पड़ेगी हर बार जब भी कोई case आएगा यह अपना जोला उठाएंगे और तुरन जाकर तो फिर यहाँ पर ऐसी बाते नहीं रहती है फिर क्या हो जाता है फिर यह हो गया कि अब आप लोगों ने जो राज्य है उसने वहाँ पर withdraw कर लिया general consent तो general consent विड्रो कर लिया तो इसका मतलब यह हो गया कि अब आप लोग यहाँ पर journal ही नहीं जा पाओगे कोई particular incident होगा औ यहाँ पर directory वो भी वो भी अगर यहाँ पर court वगएर आप लोग को लाओ करता है तभी आप लोग की entry होगी specific किसी चीज के लिए अगर grant आप लोग को मिलता है तो regular तरीके से आप लोग entry नहीं कर पाओगे तो यह होता है specific consent तो यहाँ पर अभी कई सारे राज्ये ऐसे हैं ज इसके चलते दिक्कते देखने को मिल रही है अब आप लोग बोलेंगे अगर मालीजी किसी राज्ये में CBI का case चल रहा है और CBI ने general consent हटा दिया है तो फिर क्या देखने को मिलेगा जो already case चल रहे है उन पर कोई impact ने पड़ेगा वो चलते रहेंगे क्यों चलते रहेंगे क् इसके ओपर कोई impact ने पड़ेगा जो impact पड़ेगा वो नए cases के ओपर पड़ेगा तो ये बाते हैं पर इनके द्वारा बताए गई है तो इतना तो समझ में आ गया अभी आट राज्ये ऐसे हैं जिसमें वेस्ट बंगाल, महरास्ता, केरला, पंजाब, राजस्थान, जारकन सारे के सारे वो राज्ये हैं जहाँ पर आज की डेट में बीजेपी की गवर्मेंट नहीं है यानिकि इन राज्ये को ये लग रा था कि CBI जो है वो आनन फानन में यहाँ पर entry मारती है तो उसकी वेसे इनके द्वारा general concept जो है वो हाँ से हटा लिया है तो ये इसकी तरीके स से हाँ पर ये case जो है यहाँ पर quote के अंदर पहुचा अब अगर CBI के बारे में आप लोग उसे बात करूँ तो कई सारी बाते आप लोग जानने को मिलेगी detail में थोड़ा समझते है next slide के उपर CBI जो है ये आज की बोड़ी नहीं है काफी पुरानी बोड़ी है हमारे देश क से अंदर में इसके बारे में आप लोग उसे अभी बात करूँगा पहले हाँ पर आप लोग ये समझे अभी फिलाल कौन-कौन किस तरीगे से आपर इसकी चीजों को अपॉइंट करता है सबसे पहले तो CBI जो है वो एक non statutory body है एक तीन तरीगे की बोड़ी होती है एक तो हो 74th Constitution के द्वारा municipality को add किया गया है तो ये बाद में सम्मिधानिक body बनी पहले नहीं थी तो आज करें में सम्मिधानिक body है इस टैचूटरी body कौन सी होती है जिसके बारे में सम्मिधान में नहीं लिखावा है पर लेकिन Parliament में low यानिके act बनाया गया है पास करके उसके वेस पर यहाँ पर यह body बन गई है उनको statute दरजा दे दिया है ठीक है कई सारी body होती है जैसे से भी होगी आज करें में security exchange है यह सारी body होगी और भी कई सारी body आप लोग को देखने को मिल जाएगी जिनके proper act होते है ठीक है तो यहाँ पर इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं अगर आज केर में आप लोग उसे पूछने लगे कोई से कि कौन सी body होती है यह तो वो body होते है जिनके लिए act है only तो security and exchange board of India उसके लिए act है प्रोपर अगर बात करेंगे से भी act बोलते है 1992 में लाए गया था तो उससे बनाएगी तो यह क्या होगी statutory body होगी executive body कैसे है जैसे आज क director इसको head करता है IPS rank का होता है director general बोलते है पुलिस का इसको जो यहाँ पर आज की rate में पावर कहां से आती है फिर इसको चलाने की तो power आती है आपर Delhi special police establishment जो act है 1946 का यहां से पावर लेती है और इसके basis पर इसके function चलते हैं वहने कि परोसी से मांग कर कुछ अपना जुगार च side करते हैं अगर leader of opposition और chief justice of India आपस में मिल जाएं तो फिर prime minister की भी यहाँ पर नहीं चलेगी अब की बार भी कुछ ऐसा ऐसा है आपर देखने को मिला आज की date में CBI के director कोन है वो आप लोग को बताने है बाकि में आप लोग को और कई सारी ऐसी बाते बताऊंगा जो आप लो सारी चीज़ों को corruption और किस तरीके से कहां से क्या गया चीदे procure कर रहे हैं तो वो समझा गया कि उसको कहां कहां से क्या गया खरीद कर ला करा रहे हैं माली कोई हतियार ले करा रहे हैं कुछ लिए पैसा कहां जा रहे हैं तो उसको check करने के लिए हाँ यह एक special establishment किया गया था फिर आगे चलकर लगा यार यह body important है इसको continue रख सकते हैं तो यहाँ पर संथनाम committee बनाएगे हाँ पर prevention on corruption जो कि 1962 से 1964 तक इसका time duration रहे है फिर इस सवाली body ने हाँ पर काम किया और इसके दोर recommendation दिया गया कि यार कोई CBI जैसी एक body आप लोग बनाओ तो इससे पहले हाँ पर special ministry of personal के अंदर डाल देते हैं तो आज की rate में CBI जो ministry of personal के अंदर में काम करती है तो यह तो हो गई इसकी history के बारे में जहां से कई हो बार आप लोगों से कई सारे question पूछे आ चुके है और यह तो इतना question पूछा गया है फिर बोलते question कहां से आ गया तो भाई साब यहां से आ पड़ती है इंडियन police service के थूँ यहां पर क्योंकि इंडियन police service जो रहे होम ministry के अंदर में आती है जब कोई case लड़ना होता है तो ministry of law से आप इसके lawyer आते हैं यानि कि एक तरिक से कानी मैंने मांग तांग कर आप लोग क्या बनाना है आप लोग को mixed ways बनानी है तो आप है अभी इसको थोड़ा सही कर लेना इसको फिर से मैं करना छोड़े बूल गया चलिए बूलोगे नहीं आप लोग सेकिंड आर सी यहां पर आया administrative reform commission थे 2007 में उसके द्वारे भी बोला गया हैं आपर कि CBI काफी important body है इसके लिए act होना चाहिए कोई proper way में ताकि यह काम कर सके reason क्या था क्योंकि Interpol जो है जो कि international level पर जो police है उसमें हाँ पर हमारी CBI हम लोग को represent करती है तो इसलिए बोला गया है हाँ पर किस के लिए कुछ ऐसा provision होना चाहिए इसी के साथ में यह support भी provide करती है जो CVCI जो है Central Vigilance Commission और लोग पाल उसको भी support provide पराती है तो इसलिए हाँ CBI का कुस्तो उकात होनी चाहिए आप लोग यह बोले को किसी और के इसाफ से काम करेगी तो गलत बात है यह काफी important यहाँ पर news निकल कर आप लोग के सामने आगी CBI जो है अगर बात करें आज की rate में आप लोग को देखने को मिला कि यह एक executive body है इसी के साथ में अगर बात क आप लेंगे तीन लिस्ट हैं central list होगया state list होगया कौन के list होगया तो state list के अंडर में आते हैं आपर जो police का subject है खासकर law and order का maintain करने का जो subject होता है तो इसी के चलते हैं यहाँ पर CBI जो है वो act करती है as per the procedure of जो हैंपर code of criminal procedure है CRPC जिसको आप लोग बोलते हैं ठीक है तो यहा यहाँ पर तो फिर क्या होगा फिर यहाँ पर CBI यहाँ पर काम नहीं कर पाएगी बोलाना मैंने भी यहाँ पर कि एक तरीके से दो तरीके consent आप लोगो देखने को मिलेंगे तो अगर यहाँ पर एक general consent withdraw कर ले तो फिर special case बनेगा तब यह वो हाँ पर जा पाएगा important है second schedule में रखा गया है right to information at के तैड यानि कि कोई भी CBI से information नहीं ले सकता है intelligence अगर बात करें हाँ पर gathering जोविन की होती है security organization है तो यहाँ पर इसको इसलिए second schedule में रखा गया है ताकि इसको आट यह से बाहर रखा जा सके क्योंकि कई सारे ऐसे case होते हैं जोगी देस पर काफी इंपेट डाल सकते हैं तो इसके चलते हैं इसको बिलकुल अलग रखा जाते हैं tenure के बारे में अगर आप लोग बात करते हैं तो tenure of the director रहते हैं आप उसके बारे बात करें तो CBI जो है वो प्रोवाइड करते है security of two year tenure यानि कि दो साल तक का tenure minimum होना चाहिए जहाँ पर CVC के act स यहाँ पर निकल कराते हैं याद रखेगा मैंने अभी बोले हैं हाँ पर एक police establishment act है इसको daily police establishment act बोलते हैं वहां से CBI के लिए आप लोग क्या निकालते हैं उसकी कारिये करम निकालते हैं कैसे CBI काम करेगी पर लेकिन CBI का tenure जो होता है वो decide कियाता है CVC के दौरा जो central vigilance commission है उसका act है उसके इसाफ से यहाँ पर करता है अतना कि जो police establishment act है तो दोनों अलग अलग है minimum 6 महीने का जो बोले जाते हैं आपर एक tenure तो इंट्रिद्यूस किया गया थे हैं आपर basically Supreme Court के दौरा ठीक है पर लेकिन यहाँ पर अगर बात करें तो less than 6 months से नीचे नहीं रहना है उस that तो Supreme Court और जो High Court रहागे तो यहाँ पर terrorism का मुद्दा हो गया कोई bomb blast का मुद्दा हो गया क्रिनेफिक का मुद्दा हो गया तो वो बोलते हैं CBI को भाय साब जाकर चेक करो तो यहाँ पर CBI उस तरीके से भी काम करती है economic offender के कोई fake Indian currency यूज़ कर रहा है bank में fraud करकर भाग ग गया कोई तो उसके लिए हाँ पर यह काम करती नजराएगी anti-corruption case के भी बात करेंगी हाँ अगर बात करें prevention of the corruption अगर कोई public office में है वहाँ पर एक तरीके से central government का PSU का किसी का employee है वो कुछ ऐसी हरकते करें कि सब कुछ चपत कर जाए कि जनता की education या health के लिए पाइसा आया त तो central government जो है वो authorized करती है CBI को कि वो investigate कर सकते है state के अंदर पर लेकिन उन्हीं के अंदर जिसे state ने हाँ पर consent दिया है इसी के साथ में अगर state ने consent नहीं दिया है तो क्या फिर भी CBI entry कर सकती है जी हाँ बिल्कुल कर सकती है अगर Supreme Court या फिर High Court CBI को order the investigation का तो बिना consent के भी तो बात करें तो 69 तो center के द्वारा ऐसे low बना रखे जिसमें CBI अपने काम कर सकती है 18 state के SI act है और यहाँ पर 231 offenses है इंडियन Penal Code के दैक जहाँ पर भारतिये दंड सहीता के साथ है जहाँ पर CBI जो है वो investigate कर सकती है तो CBI का दाएरा जब इतना बड़ा है तो फिर आप क्योंकि statutory body बना देगे तो central government के हाथ में जो power है CBI को अपने हिसाफ से चलाने की वह वाली power चली जाएगी और उसी के चलते सारा मुद्दा देखने को मिलता है तो समझ में आ गया कोई confusion नहीं होना चाहिए पूरा detail में मैं आप लोग को मुद्दा समझाया इसलिए ताकि आपर बार बडोस ठीक है तो बार बडोस यहाँ पर यहाँ पर यह आईलेंड है वो अभी महारानी को साइड में उठागर फैंक दिया उन्होंने और बोला है कि आज से हमारे उपर महारानी रूल नहीं करेगी तो यह क्या है चक्कर पूरा क्या है समझेंगे पूरा पहले आप लोकेशन देखिए अपनी प्यारी कंट्री यहाँ पर होगी और यहाँ पर आप लोग यह बार बडोस देखने को मिलेगा यह पर्टिक्लर आइलेंड आप लोग के सामने है एक पर्टिक्लर मॉंटेन है आप जो आप लोग याद रखते हैं क्योंकि बहुत ज़्याद जा रही है तो यह कहें आपर यह कोबलर्स रीफ है तो यह इस पर्टिक्लर एरिया में आप लोग को नजर आएगा तो इसकी जोग्रोफिकल लोकेशन हो गई अभी हुआ क्या बार बाद उसने बोला कि रानी जो है वो हमारे उपर रूल ही करेगी तो रानी रूल क्यों कर अगर उसके बारे में आप लोग उसे बात करूं तो यह काफी इंपोटेंट मुद्दा है जब से आज की डेट में पहले ऐसा हुआ करता था कि काफी सारे ऐसे देश थे जहां पर आज की डेट में आप लोग बोले अंग्रेज रूल कर रहे हैं तो उस ताइम पर अंग्रे जो के द्वारा और फिर वो इंडिपेंडेंट होगे अपना खुद का समिधान बना लिया अपनी खुद की गवर्मेंट चला रहे हैं जैसे कि हमारा भी देश है उसमें से एक तो वो सारे देश जो हैं वो कोमन वेल्ट नैसन बोले जाते हैं यानिकि उनको याद दिलाने क कोस्टिशन मना कर अपने हिसाफ से काम कर सकते हैं तो यह चीज़ें हाँ पर देखने को मिली तो चोवन ऐसे स्टेट हैं आपर यह टेरिट्रीज हैं जो कि बिटीज के जो एंपरर को यहाँ पर मानते थे पहले पर लेकिन आप आलमस्ट जो है वो खतम होते जा रहे हैं कोई आराना नहीं था आप लोगा तो इंग्लिस लेंग्वेज जो है वो काफी हिस्टोरिक ताई यह दो मुद्धे होगे दूनों को करने के और फोकस यह रहता है कि डेमोक्रेसी को मेंटेन अखा जाए कि जन्तंतर होना चाहिए इंसानों के हको का हाँ पर पालन होना चाह यह तो यह Commonwealth का चार्टर बनाएगे इस तरीके से इसी में जो Commonwealth के जो गेम होते हैं वो इनहीं लोगों के लिए होते हैं तो यह कहने का मतलब यह है कि यह जो गेम होते ही हां से निकल कर आते हैं अगर बात करें आप लोग देखते हैं इंडिया पाकिस्तान तो नजर आए यहां पर यहां पर यहां पर ऐसा नहीं कि आप लोग इनके नीचे रहना ही रहना है तो आप लोग अपनी मर्च से छोड़ सकते हैं पर जैंट टाइम का जो कॉमन वैल था अगर उसके बारे में कोई आप लोगों से बात करें तो याद रखेगा वह 1949 में स्टैब्लिस किया यहां पर किया गया और कई सारी बाते आप लोगो जानने को मिलें जैसे मैंने बताया भी आपर तो जो एंपरर है यहां पर बेसिकली एंगे बिटिस के हैं तो उनके बिसिकली हां पर लीड करते हैं तो लंदन डिकलेरेशन कुलिंग इलिजबेट अब दो इंपोटेंट ब यहां पर इसको जोइन किया गया तो यहां से आप लोगे लिए कोशन बन सकता है इसी के साथ में Commonwealth का जो हैड होता है तो यहां पर जो मिटिंग होती है वोती है बाइनल तो बाइनल जो सम्मिट आप लोगो देखने को मिलेगी अब इसमें आप लोग कन्फिजन हो सकता है द साथ में आए की जगें हांपर यू है तो यह डिफरेंस है तो इसको देखेंगा क्या क्या इफरेंस अब यह चोबिस महिने में एक बार होगी या पर से किन्वाले जाएंगे तो बाइनल यहां न вами हांण इक साल में दो बार होगी यहां पर हर शर्वाहीने में मिलेंग तो यह difference आप लोग को देखने को मिलेगा, तो spelling में जड़ा सा difference है, confused मत हो जाना, यह आप लोगी दो vocabulary भी तयार होगी, आप लोगी हैंपर, यह noun, यह फिर adjective की तरीके से use कहता है, यह only adjective की तरीके से use कहता है, तो यह हैंपर दो साल में एक बर मिलेंगे, और यह साल में दो बार मिल देखने को मिल जाएगी, तो यह सारे commonwealth के nation के जो area है, वो मैंने आप लोग यहाँ पर बताए, अब कुछ और बाते हम लोग जान लेते हैं, जो यह अपना पीछा चुड़ागे, जो नया अभी यहाँ पर देश बना है, जिसका नाम है आपर, बारबादोस, तो वो यहाँ यहाँ पर first time जो थे हैं आपर, जो English जो कोलोनी बना था, यह 1625 में बना था, और हम लोग discuss कम कर रहे हैं अभी हाँ यहाँ पर, हम लोग 2021 में discuss कर रहे हैं, तो लगबख 400 साल यहाँ पर आप लोग इसको देखने को मिलेगा, इसको पूरे हो जाएंगे, जब से यहाँ पर य जा रहता, ट्रेड वैपार के जा रहता, तो इनको कोलोनी बना लिया गया, कोलोनी बना लिया गया, वैपार के लिए और उपनी वेस बना लिया गया, कैसे, जैसे हमारे देश में नी था, यहाँ से क्या करते थे हमारे देश में से, रो मेटिरियल निकाला करते थे, और ले तो इसके चलते हैं पर लोगों के अंदर खोब बैट गया था, तो institutionalize करती हैं पर एक तरीके से, एक लोगों के अंदर दर नी बैट जाता है गया यार यह पता नी क्या चलता रहेगा आपर, तो वो वाले मुद्दे भी हाँ पर देखने को मिले, तो बार्ब दोस जो है, उसक और यहां पर location दिखाता हूँ यह आप लोग देखते हैं ठीक है exactly यहां पर आप लोग देखिये ठीक है तो यह आप लोग को देखने को मिलेगी तो Caribbean Sea में आप लोग को नजर आएगा इसलिके साथ में हाँ पर Canada यह आप लोग को देखने को मिलेगा ओपर पिर भी हाँ पर इनकी महरानी जो थी वो यहाँ पर ऐसे रूल करती थी उसका जनमदीन सेलिबेट करते थी जैसे कैनेड़ा करते हैं तो आप लोग बोल सकते हैं बाकी अगर बात करें हाँ पर जो प्रेजिडेंट है आज के अंदर यह सारा काम चला भी इनका नाम याद रख फोर्म की गई थी तो यह नोर्थ अमेरिका के अंदर एक एरिया आप लोग को देखने को मिलेगा अब कुछ ऐसी बाते जान लेते हैं जो कि हमारे लिए भी इंपोर्टेंट है कि हमारे रिलेसन है इसके साथ में कुछ तो आप दो तरीके से इसको देख सकते हैं एक तो जी हाँ पाट है तो इंडिया के साथ में भी कभी ने कभी मिलचिल होता रहता है इसी के साथ में कॉमन वेल्थ का पाट है इंडिया भी पाट है जी हाँ बिलकुल है नोन अलाइंग मुवमेंट नेम के बारे में आप लोगों ने सुनाओगा ठीक है और इसी के साथ में और पर 2021 में तो यह important हो गया sign किये हाँ पर air service agreement 2015 में जिसके चलते जो travel agreement दोनों country के बीच में देखने को मिला first ever foreign office जो consultation यहाँ पर देखने को मिला इंडिया और बारबर दोस में वो यहाँ पर कहा पर हुआ बारबर दोस के अंदर हुआ जो इसकी capital थी हाँ ठीक है तो यहाँ पर ब्रैक्टन के अंदर देखने को मिला था 2015 में तो relation तो अच्छे है ऐसी तो बात है नहीं कि हम लोगों ने सपोर्ट करते हैं और वोट करते हैं इंडिया को भी हाँ पर आगे चलकर सीट मिलने चाहिए उनसे के अंदर में प्रोफर ठीक है तो कंडिडेचर जो थे हैं आपर उसने सपोर्ट भी कहता हमारी कंट्री के लिए जो 2011 बारह में सपोर्ट करते हैं इंडिया के कंडिडेचर हम लोग importer भी करने हैं ठीक है एलेक्ट्रिक मसीन डियो प्टिकल्स फोटोग्राफी या सिनोमेटोग्राफी एक्यूप्मेंट्स तो यह कुछ चीज है कि हम लोग इहां से किर्केट यहां पर किर्केटर्स ओफ्योर और आप झाहू सब्सक्राइब जो हमारे देशे में लिग होती हैं यहांबर और पर मेंबर मारे देखने को मिल जाहेँ इंडियन कमुनिटी जो हैं लगबग धाय जार के करीब इंडियन ओरीजन के जो लोग हैं वो यहाँ पर इस आइलेंड में जाकर रहते हैं यह बात करें आजकर में हमारे देश के लोग आप लोगो हर जगे देखने को मिल जाएगी आईपेल में आते हैं तो इस तरीके से बारबादोस के साथ में ठीक ठाक रिलेशन हमारे हैं तो इसलिए कोश्चन किसी भी तरीके से पूछ देए बारबादोस इंडे के रिलेशन के बारे में या फिर common wealth को लेकर यहाँ पर तो सारी चीज़े मैंने आप लोग को इतने detail है बता दी अब आप लोगों कोई भी confusion इससे रिटेड नहीं होना चाहिए अब आगे बढ़ते है यह important मुद्धा यहाँ से निकल कर आ रहा है lithium के बारे में तो lithium के बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा chemistry में periodic table याद आ रही है जो hydrogen होता है पहले number पर होता है जो helium होता हो दूसरे number पर होता है और जो lithium होता हो तीसरे number पर आते है तो इस lithium के बारे में हम लोग यहाँ पर बात करने वाले है symbol इसका होता है LI, तो यह वही lithium है जो कि आप लोग battery बनाने में काफी large scale पर use करते हो, ठीक है, आप लोग देखना battery बगरा बना जाते हैं काफी large scale पर lithium की, और इसी के साथ में जो यह cup बना जाते हैं mix करकर यहाँ पर lithium में तो यह straight cup बना जाते हैं even यह जो iron man के जो आप लोग को यह body देखने को मिलती हैं इसमें भी काफी हद तक lithium जो है वो use के जाता है, तो इस lithium को क्यों हम लोग पढ़ने हैं, पहले वो समझ लेते हैं अभी रवेग्यानिकों के द्वारे हैं यहाँ पर यह पाया गया है, कि आज की date में जो lithium है वो यहाँ पर एक misty के तोर पर यहाँ पर देखा गया है, एक clue मिला है कि कई सारे जो यहाँ पर एक तरीक से ने evolve जो star है उसमें, lithium की abundance देखने को मिल रही है, यानि कि रहसे में तरीके से जो कई सारे जो star आ रहे हैं निकल कर उसमें बोला जा रहा है कि सितारों में जो lithium की परचुरता देखने को मिल रहे हैं, काफी ज़्याद है lithium है, उनके पास में ऐसा एक analysis यहाँ पर किया गया, तो researcher का यह माना है कि काफी large scale में यहाँ पर lithium आप लोग को देखने को मिल रहा है, hot plasma star के अंदर में अगर आप लोग बात करोगे, तो यहाँ पर जो चीज़े देखने को मिलते हैं, lithium जो है वो trace किया जा सकता है, ठीक है, तो lithium is a traced element on earth, ठीक है, तो इसको यहाँ पर आप लोग को देखने को मिल गए, हाँ पर rechargeable battery के लिए भी उसको कई बार use कियाता है, तो lithium अगर बात करें, तो यहाँ पर बाता है कि 1% of the sun like, जो red giant होते हैं, जो काफी बड़े-बड़े sun जैसे ग्रहे हैं, तो हाँ पर lithium जो है बोला जाए कि enriched surface जो उसका होता है, वो lithium का होता है, इसमें कि study कीएगी जब researcher के द्वारा तो यहाँ पर एक particular sub-use किया गया जिसको बोला गया गाला, G-A-L-A-H, तो यह क्या है यहाँ पर Australian एक bird है, जो कि हाँ पर normally बोला गया कि इसके लिए हाँ पर कि एक collection है आपर, लगबग 5 लाक स्टार्स का, जिसके ओपर यहाँ पर study कीगी, उसके physical और chemical जो property को देखने कुछ कीगी, तो यह पता चला कि lithium जो है, उसमें काफी abundance मातरा में हाँ पर पाया जाता है, lithium के बारे में अगर बात करें, तो आप लोग जो रहती है, तो हाँ पर आप लोग को बात करें, जो नूकलियर जो reaction है, इन्वोर रहती है, कोईलेशन के अंदर, तो हाँ पर आप लोग को बात करना, आप लोग ने कई बार इसके reaction के बारे में सुना भी होगा, कि एक तरीके से hydrogen, जो हाँ पर, मैं आप लोग को reaction दिखाता हूँ, एक मिन तब ही आप लोग समझेंगे, यहाँ पर आप लोग isotopes होते हैं, ठीक है, इसकी वैसे आगे चलकर stable एक lithium isotope बन जाता है, isotope और isotope और isotope बार में अगर आप लोग को सब्सक्राइब पूछ ले तो क्या आप लोग को बता है, isotope वो atom होते हैं, जिनके, जो यहाँ पर, यह ना यह वाला जो low mass star अगर देखा है, तो giant उसके अंदर lithium काफी quantity में आप लोग को नज़र आएगा lithium के बारे बात करें, तो chemical ली अगर बात करें, लीथियम के बारे में तो symbol L आप लोग को मैंने बताया, soft, silvery और white metal आप लोग को यहाँ पर यह नज़र आएगा इसके साथ में इसके बारे में अगर बात करें, तो यह lightest metal है, अगर बात करें metallic category में lightest देखने को मिलेगा, मैंने भी इसके periodic table बतायना भी हाँ ठीक है तो helium हो गया, hydrogen हो गया, helium हो गया, अब lithium आगे तो metallic category में यह सबसे हलका आप लोग को नज़र आएगा तो lightest और यहाँ पर lightest solid element भी यही है, highest reactive है और flammable भी है यहाँ पर यह तो इसलिए हाँ पर must be जो store कियाता है, तो mineral oil के अंदर रखा जाता है, जब भी इसको store कियाता है lithium जो है यहाँ पर वो एक new white gold की तरीके से भी इसको समझे जाता है तो कुछ country यही है जो काफी ज़ते news में आगी है, जैसे कि यहाँ पर चिली देखने को मिलेगी, यह हो गया बोलेविया और यह अर्जेंटिना इनको lithium triangle का नाम भी दिया जाता है, अगर पूछ रहे direct question को यह आप लोगों से lithium triangle क्या है तो याद रखना, एर्जेंटिना, बोलेविया और चिली यह lithium triangle की category में आते हैं lithium matter जो होती है, वो यूज की जाते हैं आपर बिसिकली एक तरीके से आपर जैसे कि आज के रहे बोल सकते हैं कि क्या हैं पर motor engine मनाने के लिए aluminum से हाँ पर aircraft part में भी हाँ यूज कियाता है, magnesium को मिला कर ये कवज के तरीके से यूज कियाता है, तो इस तरीके से कई सारी चेह देखने को मिलेगी ठीक है, जैसे हाँ एक तरीके से आप लोग ये भी देख सकते हैं, आप लोग ये भी चीज़े बनाए जाते हैं इनमें भी यूज कियाता है, तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं, सबसे ज़्यदे कंट्री कौन से हैं, जिसमें चीली में पाया जाता है, फिर आस्टेला में और फिर एर्जंटीना में यहाँ पर पाया जाता है, सबसे ज़्यादे है इम्पोटेंट मुद्धे हाँ पर एक यह है, अटोमिक जो मिनरल है, डिरेक्टरेट हमारी के अंदर, उसके दार एस्टिमेशन लगाया गया, कि हमारे देश में लगबख 14,000 टन के करीब, अभी एक स्मॉल पैचेन के एक एरिया देखने को मिला, यहाँ पर किसका, हीलियम जो की करनाटका के अंदर नजराया, मांडिया डिस्टिक के अंदर में, तो इंडिया का फस्ट एवर लीथेन डिपोजिट इसको बोला जा रहा है, तो अगर हमारे देश में से लीथेम हम लोग इखटा कर पाते हैं, तो आने वाले टाइम में जो बैटरी बनाने वाला फं 29% ceramic glasses में और 27% यहाँ पर बैटरी बगारा बनाने में, तो यह ceramic glasses यह वाले मैंने आप लोग बताएं और बैटरी मैंने आप लोग यहाँ पर दिखाए दी, पर लेकिन अगर बात करें 2011 से लेके अभी हम लोग बात करें 2021 में चेक करोगें, तो 54% करीब आप लोग को देखने को मिलेगी, तो इसलिए काफी important हो गया है, अदर जो potential site है हमारे देश में, जिसी की राइस्थान, बिहार, आंदर पर देश के अंदर, इसी के साथ उडिसा और 36 गड़ में हाँ पर बात की जारे, पिगमेंटाइट, इगनेसिस, रोग जो पाई जाती है हाँ पर, मेजर जोए इसी के साथ में हाँ पर इसी के साथ मेंुआ पर पहर पंचपाद्र जो राहस्थान के अंदर, नेक्स यहां पर रनोंफ चच गुजराट के अंदर यहां पर आप लोग को देखनेको मिलेगा, ठीक है तो इसके बारे पूछे जा सकते है तो अगर आप लोग रायस्थान से आते हैं तो आप लोग को पता होना चाहिए यहाँ पर कि पच पाद्रा कहां पर है यहाँ पर यह बेसिकलर ठीक है तो इसी के साथ में रण ओफ कच में आप लोग के नजर आएगा अगर गुर्मेंट के इनिशेटिव के बारे बात करें तो इनके द्वारा यहाँ पर एक particular company है जिसको बोलते हैं हाँ पर basically ख्रीजल विदैस, India Limited ठेक है तो यह जो particular company है यह इसी के एरिया में काम करती है और Argentina के साथ में jointly हम लोग basically अपने काम भी कर रहे हैं लिथियम को लेकर तो यह काफी important है आप और यह company जोए काफी important है अगर कोई भी काम करना है लिथियम से लेटी तो यह company हमारी काम करती नज़राती है अभी देस में हम लोग कई सारी लेक्टरी विकल को launch करने की बात करें तो लिथियम काफी बड़ा role play करेगा dependency देखने को मिले तमिल्लादू की साइड से क्योंकि तमिल्लादू के जो मुख्य मंत्री है, उनके द्वारा क्या क्या गया? सेंट्रिल गृर्मेंट से बात की गई यूइन टेक्स्टाइल मिनिस्टर से और उनको बोला गया कि import duty जो है cotton के ओपर जो लगा जाती है उसको हटा दो cotton के ओपर अगर import duty हटा दी जाएगी तो इससे क्या रहेगा आसानी से हम लोग raw material लेकर आपाएंगे और अच्छी से product अपने area में बना पाएंगे तो import duty भार से product जब हो लोग लेकर आते हैं उसके ओपर लगा जाती है textile जो है वो second largest employee प्रोवाइड कराने वाला area है अगर बात करें state के अंदर भी और देश के अंदर भी काफी बड़ा role play करते है one by third size of the textile जो business है वो आप लोगो तमिन लाडू के अंदर देखने को मिलेगा अगर बात करें तो 11% यहाँ पर import duty लगा जाती है cotton का जब import कियाता है यहाँ धागा बगयरा बनाते है वो सब चीज़े फिर cotton की जो procurement के बाद में तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि 5% जो interest suspension इसके भी देनी चाहिए याँ कि इसके उबर छूट भी देनी चाहिए बल्कि 5% की ताकि हमारे देश में cotton के जो मिल है वो और अच्छे लिवल पर यहाँ पर काम कर सकें जब season रहेगा December से लेके मार्स तरका तो इसके चलते क्या होगा हमारी country में से जो यह वाला उद्ध होगे वो अच्छे से काम करेगा और export भी हम लोग कर पाएंगे यह काफी अच्छा रहेगा अभी final minimum अगर बात करें side जो है यह auction का वो 500 बोल के करीब आप लोग को देखने को मिलेगा नि गठ्थे बांद जाते है उसको एक तरी से गठ्था बांद जाता है cotton का वो है तो micro and small medium enterprise के अंदर यह काफी important है अगर इसको आप लोग कर पाते हैं तो हम लोग अच्छे से काम को आगे लेकर चल पाएंगे reason भी है demand के लिए हाँ पर basically आज केट में अगर बात करें basically होता है किसानों को तो price नहीं मिल पाते हैं वो बिचोलिया खा जाते हैं सारी उसके वेसे दिक्कते देखने को मिलती है और फिर गरीब तबके का जो society का लोग इसके उपर impact पढ़ता है और यह लगता है पैसा किसान के पास में जाता है नहीं है तो कई जगे ऐसी भी दिक्कत है आप लोग को देखने को मिलती है पर जेंट जो crisis है आपर वो basically बात करें किसको लेगर काफी हार सिफ है अगर बात करें time of export के मामले में तो आप लोग को हमारी देश में कपास के फिल्ड में हम लोग अच्छे से काम नहीं कर पा रहे हैं कई सारी country यह सी जिनके कपड़े काफी large scale पर बेचे जाता है market के अंदर में जैसे बंगलादेश होगा काफी competition में रहता है वियतनाम काफी competition में रहता है तो जब जब यहाँ पर चाइना ने खाली किये जगे बंगलादेश और वियतनाम ने जाकर वहाँ पर भर लिये तो इंडिया फिर पेछे रह जाता है तो major reason कई सारे है cotton price के basic custom duty इसी के साथ में agriculture infrastructure development सेस लगा जाता है 10% social welfare सेस लगाया गया budget के अंदर में और इसी के साथ में overall import duty है 11% तो आते आते इतना महिंगा हो जाता है कि हम लोग कपड़ा चाहकर भी market में सस्ता नहीं बेच पाते हैं तो concern यह है कि अगर import duty भी हड़ जाते तो भी काफी फायता देखने को मिलेगा तो लोगों को job में मिलेगी लगबग माना जारे कि 12,00,00 के करीब लोग इहां पर इस particular area में job भी करते हुए पाय जाते हैं तो इसलिए हां पर इस area में काम करना काफी ज़्यदा जरूरी है cotton का जो import है वो एक cash crop के तरीके से होते हैं तो cash crop की तरीके से होते हैं ठीक है तो काफी बड़ा role play करता है तो industrial और agriculture एकनोमी के अंदर इसका काफी बड़ा dominance रहते हैं अगर बात करें largest producer of cotton in the world अगर बात करें और कौन exporter है तो इंडिया जा है और largest producer है पुरिशी के साथ में third largest exporter है तो यह भी है आपर और largest consumer भी है हम ही हम लोग maximum जनता इतनी है हमारे देश में कि इतना सामान हम लोग उगाते हैं अपने आप ही खा जाते हैं अभी बात करें क्या फायदा देखने को मिला हमारे देश में तो genetically modified जो BT cotton यह variety भी हाँ पर यूस के गई तो cover किया जब से इस आज की डेड़ में produce कर रहे हैं और इंडिया का जो produce of 51% टोटल जो organic जो cotton production आप लोग को देखने को मिलेगा वो वर्ड का है यानिक हम लोग सबसे ज्यादा पर यूस कर रहे हैं इसलिए हमारे cotton की मांग भी बढ़ जाती है organic तरीके से जो चीज़े होगाय जाती है cotton जो है व वो इसी से निकल कर आता है ताइमप्रेचर 21 से लेके 30 तक के वीच में और रेनफोल 50 से लेके 100 यानिके जादेनी चाहिए काम चल जाता है इसको बेसिकली आप लोग रिगूर के नाम से जाते हैं तो यह सोयल और पर कई बार कोशन भी पूछे जा चुक है पड्यूस के लिए फाइबर हो गया ओल निकलते है उससे और एनिमल के लिए तो खाना खिला जाता है गाउं में अगर आप लोग होता होगा आप लोग कि जब उससे बिनोले निकाले जाते हैं और फिर गाएं को डाले जाते हैं वह वाली बात की जारी है टोप प्रड्यूजर कौन है आपर इंडिया टोप पर है चाइना दूसरे नमबर पर है यूस से तीसरे नमबर पर है हमारे देश में अगर पूछे तो गुजरात वासी सब लोगो राज्य नजर आएंगे ठीक है तो इनके बारे में याद रखेगा hybrid cotton जो अभी आप लोगो देखने को मिली ठीक है तो यहाँ पर उसके चलते भी कई बार news में रहा उसकी कई है किशा पर अच्छी बोलने है कि बुरी बोलने पर हां एक तरीके से open जो प्रड़नेशन यहाँ पर प्लांट को देखने को मिलता हैं तो उसके चलते हैं पर कई सारी वैराइटी भी हां पर जनरे वी इसके चलते हैं हमारे तो फिर इसको देखेगा ठीक है तो टेंसर नहीं होना चाहिए जो question पोस्ता हूं के आंसर आप लोग जरूर दियागरो अगर कोई भी question बनता है तो ओके आगे चलते हैं आपर एक scheme के बारे बात की जारी जिसको बोलते है deep ocean जो mission तो ये कई बार पूछा गया कि ocean के अंदर जाकर mission चलाना जिसमें poly metallic जो नेडूल है उसको निकाल कर लेकर आना ठीक है तो poly metallic नेडूल इनको बोला गया PMNB इनका नाम दिया गया तो उनको निकाल कर लेकर आना जमीन के अंदर से तो नोडल जो ministry है वो है ministry of earth science इसके बारे में याद रखेगा जो mission है आपर वो project support किया गया है blue economy के दोर पर यानकि ocean के अंदर से आप लोग चीज़े निकाल कर लेकर आ सकते हैं और अगर ocean के अंदर से चीज़े निकाल कर लेकर आनी है तो ये ऐसे project जो आते हैं वो central government के अंदर में आते हैं यानकि state के अंदर जो चीज़े है वो state government देखेगी बाकी हां का जो area हो गया वो central government देखेगा जो पानी के अंदर जो भी काम यहां पर करना होता है आज की date में बात करें हां पर कई सारे component है एक तो technology होनी चाहिए ठीक है energy and fresh जो यहां पर fresh water from ocean उसको कैसे लेकर चलना है और development of ocean climate जो advisory जो service है वो देखने को मिलेगा इन सब मुद्दों को implement करने के लिए हमारे देश में लगबग 4000 क्रोड रुपे हां पर अभी recently देगे 5 साल के लिए 2021 से रेके 26 तक का ता कि हम लोग इसको implement कर सके ministry of earth science है वो यहां पर इस mission के लिए काम कर रही है और यह माना था है कि समुद्र के अंदर आज की डेट में भी 95% ऐसा area है जिसको अब तक explore नहीं किया है तो उसको explore किया जाएगा तो काफी सारे resources हम लोग अपने देश के लिए निकाल पाएंगे तो यह सारे मुद्दें हाँ पर देखने को मिले आई होफ कि आप लोग के माइन में confusion नहीं होगा डिटेल में मैंने बात की देगे थोड़ा सा लेंद भी हो जाता है कई बार lecture जम मैं मझे में बढ़ाने बैठ जाता हूँ ठीक है और morning में कौन-कौन उठ रहा है वो yes बोलिए और जो नहीं उठ रहा है वो no बोल सकता है basically हाँ पर बोला था 60% लोगों ने तो कम से कम यहाँ पर अगर बात करें तो साड़े 6 से लेके साड़े 7 बे तक जो वीडियो है कम से कम 13,000 लोगों के द्वार तो minimum देखी ही जानी चाहिए ठीक है जबकि हाँ तो 60% के द्वारा बोला गया था और भी ज़्यादा आप लोगो देखने को मिलेगे पर 50% तो कम से कम उठो 13,000 तो कम से कम लोग यहाँ तर देखो पर लेकिन आप लोग है उठी नहीं रहें तो आप लोग नहीं चाहते क्या आप लोग अपनी जिंदगी को एक शांदार तरीके से स्टार्ट करें अपनी लाइफ में हमेसा मोटिवेट रहें आप लोग देखो तो से यार एक बार अपनी जिन्दगी को यह सारी चीज़े इंप्लिमेंट करके इससे आप लोग को मैं एक तरुके मुद्दा दे रहा हूँ आप लोग एक तो हो गया सुबह समझ में नहीं आता है उठके क्या करने है आप लोगो मुद्दा दे रहा हूँ कि 6 बजे उठ जाओ अपना उठके अपना आपको fresh fresh करो अपना अच्छे से और direct आप लोग चीजों को start करो अगर रात को जल्दी सो जाते हो तो सुबह को 4 बजे उठ जाओ तो अपनों खुछ से decide कर लो पर 6 बजे आप लोग fix कर लो कि आप लोगो हिंदू देखना है 6-7 बजे की बीद और answer आप लोगो provide कराने में ठीक है तो यह होना चीज़ आप लोगो मुद्दा target भी आप लोग इसको रख सकते हैं तो यह बेसिक चीज़ होगी तो कौन को नोट रहा है बताएगा और इसको regular follow गीज़ेगा तो यहां पर कई सारी बाते देखी जो basically map-based question भी मैंने देखा common wealth क्या होता है एक topic तो आप लोग common wealth का ही cover करा दिया इसी के साथ में कुछ vocabulary भी हम लोग ने हाँ पर देखी और बाकी तो सारी चीज़े आप लोगो पते है common wealth और जहां पर हमने इनके जो बारबदोस के साथ में हमारे relation के है वो भी मैंने आप लोगो बता दिये तो कोई confusion नहीं होना चाहिए लीथियम के बारे में जो भी चीज़े बन सकती थी कहां पर कितना produce के जा रहा है हमारे जेस में कितना है periodic table में कहां पर रखा गया है क्या क्या बनाय जाता है पहले क्या था और आग्ति यक् refreshing नें यहां पर हम लोग ने बिसकली इसके बारे बात कि किस लोग के थुरू काम करती है कौन कौन सी कंसेंट होते हो सारी बाते इसी के साथ में important जो योजना भी मैंने आप लोग को बताई जिसके बारे में आप लोग को बता होना चाहिए तो यह था total discussion अब यहाँ पर question देख लेजिए बात करते हैं आपर किसके बारे में आप לोगे सामने हाँ पर बताईए इसके बारे में आप एक बारे में आप लोग बताना है और जो यह हाँपर Mission जो हैं आपर किसके अंडर आता है Deep Ocean Mission ये आप लोग को बताने है CBI किसके अंडर में आती है और कौन इसको appointment करता है ये बताईए बाकी question एक बार देख लेते हैं आपर इनके answer बताऊंगा World Day of Handicapped आप लोग को बताने हैं जो हैं आपर दिव्यांग गन होते हैं उनके बारें बात की जा रही है तो 3 December को ये Day Celebrate कहता है इसके theme आप लोग को बताने है C, G, W, B क्या है ये आप लोग बताईए इसके बारे में distance कहता जिसकी वैसे कई सारे दिखकते भी देखने को मिल रही है World Water Development Report किसके द्वारा प्रस्तुत की जाती है ये आप लोग को बता होना चाहिए पानी जो होता है उनकिस subject में आता है Center State ये फिर concurrent के अंदर में Professional ये आप लोग को बताना था प्रोग्राम तो समझेंगे इसके बारे में अगर आप लोग इनके आंसर नहीं दे पारे हैं और आप लोग को लगता है ये भूल गए इसका मतलब आप लोग ने वीडियो ढंक से नहीं सुनी और आप लोग ने रिवजन भी नहीं किया है तो रिवजन जरूर कीज़े यार चीज़े भूलनी नहीं है लंबे समय तक याद रखना है तो थोड़ा सा आप लोग को फोकस देना ही देना पड़ेगा तो क्या क्या आंसर समझ लेते हैं आप अप लोग के सामने तो leadership and partnership of person with disability toward inclusive, accessible and sustainable post COVID-19 world तो यह आप लोग के सामने है Central Ground Water Board के बारे में बात की जारी इसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं इसी के साथ में हाँ पर बोला गए 33% ये करीब जो है पानी कम होता हुआ नजर आ रहा है कोई के अंदर भी UNESCO World Water जो Development Report है तो यह UNESCO की दरह प्रस्तुत की जाती है UNESCO की Full Form आप लोग बता सकते हैं और पानी जो होता है वो State List के अंदर में आता है जो समिधान के अंदर में Reserve Bank of India Act है 1934 का तो यहाँ पर Central Bank Digital Currency के बारे में आप लोग याद रख सकते हैं Zero Defect और Zero Effect के बारे में बात की जारी हैं तो यहाँ पर यह स्कीम लाए गे थी तो कैसा लगा आज का डिसकसन मोर्निंग में साड़े 6 बजे कौन-कौन तयार रहने वाला है जुरूब बताएगा बिल्कुल एक्जेक्ट साड़े 6 बजे आप लोगो वीडियो मिलेगी तो देखता हूं कौन-कौन उसको देखता है उटके तो अपने लिए कमर कस लेजे और कोसिस करो कि अपने दिन को बिसिकली एक प्रिडिफाइन टाइम पर अपना स्टार्ट कर दो ताकि कोई दिक्कत देखने कर पाओगे तो कौन-कौन तयार है येस या फिर नो तो यहां पर यह तो बोलोगे ने डिसलाइक कर दो क्योंकि un bên ने बाकि कमेंट करकर बता सकते हैं आप लोग अपने सेंडियो कैसे फोलो करना चाते हैं कuciones के साथ में आप लोग मेरे साथ हिआ भी करनेक सकते हैं a और idf त यहां से जाकर आपili टेलिवर से सब कुछ free of post मिल जाएगा नवंबर की दोनों जो combine PDF में ने provide करा दी है आप लोगो उसको भी जाकर देख लेना और नवंबर की आप लोगों की जो वीडियो आती है मंदली वो भी provide करा चुको उसको भी देख लेना बाकी मिलता हूं